Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So start करते हैं Nifty and bank Nifty analysis कल के सेशन के लिए and will discuss the stocks as well. मैंने आपको लास्ट वीडियो में क्लियरली बताया था कि सत्ताईस हज़ार पाँच सौ तक के लेवल्स हमें बैंक निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। निफ्टी भी मैंने आपको बताया था बारह हज़ार चार सौ के ऊपर अगर क्लोजिंग दे देता है फिफ्टी टू वीक हाई के ऊपर तो बारह हज़ार छह सौ तक के टारगेट्स हमें देखने को मिल सकते हैं। अब अगर आप देखो यहाँ से एक शार्प रैली हमें देखने को मिल चुकी है। लास्ट सात दिन का कैंडल्स देखो, सब ग्रीन कैंडल्स है, एक भी रेड कैंडल नहीं है और सब बड़े बड़े कैंडल्स है, गैप अप के साथ कैंडल्स है। अब अगर आप एस जी एक्स निफ्टी देखो तो it is absolutely flat. आज भले हमें सेकंड हाफ में रिकवरी देखने को मिली है, लेकिन एस जी एक्स में गैप अप हमें देखने को नहीं मिल रहा है। और अगर कल फ्लैट या गैप डाउन ओपनिंग होता है तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है और निफ्टी बारह हज़ार चार सौ तक भी आ सकता है करेक्शन में। सो आपको गैप डाउन के लिए वेट करना है। अगर थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होता है तो काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। बैंक निफ्टी में छब्बीस हज़ार पाँच सौ तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं और निफ्टी में बारह हज़ार चार सौ, बारह हज़ार तीन सौ पचास तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। सो गैप डाउन ओपनिंग होता है या फ्लैट ओपनिंग होता है तो आपको शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। अगर गैप अप ओपनिंग होता है तो आपको प्राइस एक्शन के लिए वेट करना पड़ेगा। निफ्टी में अगर आप देखो एक शार्प रिकवरी हमें देखने को जरूर मिली है, लेकिन हैंगिंग मैन पैटर्न बना है इसने। ये जो आज का डेली कैंडल है ये हैंगिंग मैन कैंडल है और अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है या फ्लैट ओपनिंग होता है तो काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा बारह हज़ार तीन सौ पचास तक के टारगेट के लिए। एक करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है क्योंकि लास्ट सात दिन में काफी अच्छी रैली, शार्प रैली हमें देखने को मिली है without any single red candle. So मुझे लगता है जो आने वाला कैंडल है वो एक दो कैंडल रेड फॉर्म हो सकता है। सो आपको थोड़ा शॉर्ट की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। अब डिस्कस करते हैं स्टॉक्स। सबसे पहला स्टॉक होगा सेल पिडिलाइट। पिडिलाइट का स्ट्रक्चर काफी नेगेटिव लग रहा है क्योंकि अगर आप देखो ये सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और बार बार ये टेल छोड़ रहा है वहां पर, और आज एक बड़ा रेड कैंडल हमें देखने को मिला है। मुझे लगता है यहाँ से फॉलो थ्रू सेलिंग हमें देखने को मिल सकता है। फिफ्टीन फोर्टी, फिफ्टीन ट्वेंटी तक ये स्टॉक आ सकता है, तो पचास साठ रुपए का फॉल हमें देखने को मिल सकता है पिडिलाइट में। इंट्राडे के लिए काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा। नेक्स्ट स्टॉक होगा बायोकॉन। बायोकॉन का स्ट्रक्चर काफी एक्सट्रीमली नेगेटिव लग रहा है मुझे और अगर ये फोर हंड्रेड का लेवल तोड़ देता है तो थ्री सेवेंटी तक भी आ सकता है ये, तो एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है बायोकॉन में। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा, लेकिन इसका भी स्ट्रक्चर काफी नेगेटिव लग रहा है। आज अगर आप देखो मार्केट खुलते ही I T sector में हमें एक शार्प सेलिंग देखने को मिला और टी सी एस ने इवनिंग स्टार सेटअप बनाया है। यहाँ पर इवनिंग स्टार पैटर्न जो है वो काफी एक्सट्रीमली नेगेटिव पैटर्न होता है और इसमें अगर फॉलो थ्रू सेलिंग आता है तो टी सी एस में एक बड़ा फॉलो हमें देखने को मिल सकता है, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक भी आ सकता है ये। सो टी सी एस काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा।
लास्ट स्टॉक होगा हेवेल्स। हेवेल्स का स्ट्रक्चर मुझे काफी अच्छा लग रहा है बाइंग के लिए, क्योंकि अगर आप देखो यहाँ से एक शार्प रैली हमें देखने को मिली थी और ये रैली कंटिन्यू हो रहा है और काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ हमें बाइंग देखने को मिल रहा है। इसमें एट फिफ्टी अगर क्रॉस कर लेता है तो एट सेवेंटी एट एटी तक जा सकता है ये स्टॉक। तो पंद्रह बीस रुपए के लिए हम लोग इसमें ट्रेड कर सकते हैं। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना है मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks a lot for watching the video. See you in the next video.